नमस्कार साथियों, मैं हूं जनक लाल राठौर और आप देख रहे हैं chhota kisaan. साथियों, इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं गेहूं की बुआई के समय कौन सी खाद और कितनी मात्रा में हमको डालना है जिससे बेहतर उत्पादन की ओर आप अग्रसर हो सकें। तो आइए इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे बहुत ही ज़रूरी जानकारी जो कि गेहूं की बुआई करने वाले अभी जो किसान हैं उनके लिए बहुत ही उपयोगी सिद्ध हो सकता है। दोस्तों, इससे पहले अगर आपने अभी हमारे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो कृपया subscribe कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें जिससे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जल्दी से पहुंचे। गेहूं की बुआई हो या सरसों की हो या कोई भी अन्य फसल हो, अगर आप बुआई कर रहे हैं और अगर बेहतर खाद का मैनेजमेंट नहीं कर रहे हैं तो आप बेहतर उत्पादन की ओर अग्रसर नहीं हो पाएंगे। अभी जो किस्में आ रही हैं, भरपूर उत्पादन वाली किस्में आ रही हैं। अगर मैं प्रति एकड़ की बात करूं तो 25 क्विंटल प्लस ही उत्पादन आपको देखने को मिलेगा अगर आपने बेहतर प्रबंधन किया है, बेहतर मैनेजमेंट आपने हर एक चीज़ का किया है, समय से बुआई से लेकर के खाद पानी और जो भी दवाइयाँ लगती हैं उनका, तो अगर आपने इन सब का बेहतर एक तरह से नियंत्रण किया है, मैनेजमेंट किया है, तब आपको बेहतर उत्पादन देखने को मिल सकता है। लेकिन बुआई के समय अब हमको क्या खाद डालना है यह थोड़ा असमंजस सा बना है, इस वीडियो में वही चर्चा कर रहे हैं। बुआई के समय, गेहूं की बुआई के समय जो कि एक निश्चित मात्रा होती है खाद की, वो तो होता है 120 60 40, यह मैं तत्वों की मात्रा बता रहा हूं एनपीके, और जो कि प्रति हेक्टेयर है। अभी मैं प्रति एकड़ में जो बात कर रहा हूं और सीधे डायरेक्ट जो भी उर्वरक आते हैं मार्केट पर उसकी बात करूंगा। एक तीन तरह से आप उपयोग करते हैं। एक तो होता है अगर आपको डीएपी उपलब्ध हो पा रहा है तो आप डीएपी लेकर के बुआई करते हैं, एसएसपी उपलब्ध हो पा रहा है तो एसएसपी लेकर के बुआई करते हैं, एनपीके जो 12 32 16 के फॉर्म में आता है, अधिकतर इसी को आप इसी ग्रेड का उपयोग बुआई के समय करते हैं। तो अगर ये एनपीके 12 32 16 उपलब्ध हो पा रहा है तो आप इसकी मतलब इसको लेकर के आप बुआई करते हैं। तो इन तीनों में बुआई के समय हमको अगर कोई सा भी एक लेना है तो कितनी मात्रा में लेना है, या फिर इसके साथ यूरिया, सल्फर, जिंक, पोटास या इन खादों को भी लेना है तो कितनी मात्रा में लेना है जिससे हमारा जो उत्पादन हो अच्छा हो, हम चर्चा कर रहे हैं। बुआई के समय अगर आप डीएपी ले रहे हैं तो लगभग आपको 40 से 45 किलोग्राम सीधा सीधा एक बोरी आपको डीएपी लग सकता है आपको बुआई के समय प्रति एकड़। प्रति एकड़ का जो गणना है वह है। तो प्रति एकड़ आपको अगर इतना डीएपी लग रहा है तो आपको फिर फास्फोरस की आवश्यकता पूरे जितना भी आपका जो 135 दिन की, 40 दिन की, 150 दिन की जो फसल का अवधि है उस पर फिर आपको फास्फोरस की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और फसल बेहतर उत्पादन दे करके जाएगा। अगर इस समय आप बुआई के समय यूरिया की बात करें तो लगभग 20 से 25 किलोग्राम एक आइडियल मात्रा है यूरिया का, जो कि आप बुआई के समय दे सकते हैं।
खाद निर्भर करता है हमेशा आपके मिट्टी की उर्वरा शक्ति के ऊपर, या फिर मिट्टी का आप परीक्षण करवा लें, जांच करवा लें, उस हिसाब से आपको पता चल जाएगा कि आपके इलाके की जो मिट्टी है, आपके एरिया का जो मिट्टी है, वह कितनी उर्वरा शक्ति धारण किया हुआ है, या फिर उस मिट्टी पे किन किन पोषक तत्वों की प्रचुर मात्रा है और किन पोषक तत्वों की कमी देखी गई है। तो इस हिसाब से आप अपना खाद का मैनेजमेंट कर सकते हैं। मैंने एक वीडियो पहले बनाया था पिछले वर्ष, उसमें कई सारे ऐसे कमेंट आए हैं कि आपने बेहतर जो खाद है उसकी जानकारी तो दिया है, लेकिन बहुत अधिक खाद बता रहे हैं। यह खाद एक आइडियल है, निर्भर करता है आपकी मिट्टी की उर्वरा शक्ति कैसी है, निर्भर करता है आपने कैसी वैरायटी लिया है। अभी अधिकतर फेमस वैरायटियों का उपयोग हो रहा है, बहुत ही बेहतरीन जो कि अत्यधिक उत्पादन देती हैं ऐसी वैरायटियों का उपयोग हो रहा है। ऐसे में उनको जरूरी पोषक तत्व भरपूर मात्रा में उपलब्ध कराना हमारा एक तरह से कर्तव्य हो जाता है, जिससे बेहतर उत्पादन मिल सके। अगर मैं बात करूं dbw 303, जो कि अब तक में बहुत ही अधिक उत्पादन देती है, लेकिन अगर उसका जो भी, अ, जहां से यह वैरायटी रिलीज किया गया है, अगर उनके निदेशक का आप बात सुने, उनके निदेशक का आप एक तरह से उनका वक्तव्य सुने, तो उन्होंने बोला है कि इसका भरपूर उत्पादन लेने के लिए आपको नॉर्मल से 1.5 गुना, मतलब आप जितना खाद डाल रहे हैं उसका 1.5 गुना आपको खाद इस किस्म पर लगेगा। dbw 303 हो, 222 हो, 187 हो, जो भी बेहतर उत्पादन देने वाली किस्में हैं, इनमें लगभग भयंकर रूप से खाद का उपयोग हो सकता है। और उन्होंने पूरी खाद का शेड्यूल का भी तरीका बताया है कि ये ये खाद आप डालिए तो इतना उत्पादन होगा। तो इस प्रकार से हर एक किस्मों की जो उत्पादन देने वाली किस्में हैं उनका अलग-अलग खाद का शेड्यूल होता है। अगर आप कम उत्पादन लेने वाली किस्में लगा रहे हैं तो आपको कम खाद लगेगा, क्योंकि वो कम खाद लगेगा तो कम उत्पादन देगा। अब चूंकि मैं बात कर रहा हूँ गेहूं की, तो पोटास, डीएपी के बाद पोटास, यूरिया का भी मैंने बात कर लिया है। पोटास आपको बहुत ही ज़रूरी है गेहूं में। क्यों? क्योंकि यह अनाज वर्गीय फसल है और पोटास दाना का बनाने की प्रक्रिया में बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान निभाता है। तो पोटास अगर मैं प्रति एकड़ बात करूं तो लगभग 30 से 35 किलोग्राम, 40 किलोग्राम भी आप यूज कर सकते हैं, आवश्यकता के अनुसार। अगर आपकी मिट्टी की उर्वरा शक्ति, उपज शक्ति कैसी है उस हिसाब से, तो 30 से 35 किलोग्राम आइडियल है प्रति एकड़ आप इतना उपयोग कर सकते हैं, जिससे गेहूं में जो दाने का भराव हो और दाना भी मोटा हो, वजनदार हो, आपको उत्पादन भी भरपूर देखने को मिलेगा। तो पोटास का उपयोग भी आपको बुआई के समय लगभग 30 किलोग्राम के आसपास करना है। इसके बाद अगर आप सल्फर का उपयोग कर पा रहे हैं, सल्फर का उपयोग अगर आप कर पा रहे हैं तो एक बेहद रूप से आपको अत्यधिक उत्पादन की ओर अग्रसर होने का एक और जरिया यह खाद है सल्फर। सल्फर का मात्रा लगभग लगभग आपको 10 किलोग्राम तक।
इतने तक, इससे अधिक नहीं लें। वैसे आप कम भी ले सकते हैं, पाँच से दस किलोग्राम के अंदर आप सल्फर का उपयोग कर सकते हैं, जो कि बेहतर उत्पादन आपको दे करके आपकी गेहूँ जा सकता है। तो सल्फर बेंटोनाइट नब्बे परसेंट भी ले सकते हैं, अन्य भी आते हैं, तो ग्रेड के अनुसार आप पाँच से दस किलोग्राम तक निर्भर कर सकता है कि आप डाल सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके खेत पर सूक्ष्म पोषक तत्वों में जिंक की कमी है, जिंक बहुत ही महत्वपूर्ण रोल निभाता है गेहूं में। अगर आपने गेहूं में जिंक की कमी किया है तो आपका पौधा शुरू में ही लगभग सत्रह से बीस दिन या फिर पंद्रह से बीस दिन या पच्चीस दिन के अंदर ही पीलापन लिए बैठ जाएगा, उससे ग्रोथ नहीं होगा, विकास नहीं होगा। तो जिंक की उपलब्धता जरूर करें। अगर मैं मात्रा की बात करूं तो लगभग पाँच किलोग्राम आप जिंक सल्फेट या फिर मोनोजिंक भी ले सकते हैं या फिर इक्कीस परसेंट वाला जिंक भी ले सकते हैं, तो इसका आप उपयोग कर सकते हैं प्रति एकड़। तो जो मैंने तत्व अभी बताया है यह डीएपी फॉर्म पर, एसएसपी के फॉर्म पर अगर लेना है तो चूंकि एसएसपी में नाइट्रोजन नहीं होता जैसे डीएपी में होता है, तो एसएसपी आपको ज़्यादा लगेगा, लगभग डेढ़ से दो बोरी प्रति एकड़। वहीं यूरिया आपको अधिक लगेगा, लगभग चालीस से पैंतालीस किलोग्राम लग सकता है। वैसे तो चालीस भी डाल देंगे, पैंतीस से चालीस तो चल जाएगा। इसके साथ ही आपको पोटास भी नहीं देखने को मिलेगा, तो पोटास को आपको डालना ही रहता है लगभग तीस से पैंतीस किलोग्राम के आसपास। अगर मैं एनपीके की ग्रेड में बात करूं बारह बत्तीस सोलह की, तो उसमें आपको देखने को मिल जाएगा कि आप लगभग सत्तर से अस्सी किलोग्राम एनपीके डाल रहे हैं, तो आपको नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास ये तीनों की पूर्ति बुआई के समय हो जाएगा। तो साठ से सत्तर किलोग्राम या अस्सी किलोग्राम भी डाल सकते हैं प्रति एकड़, तो आपका यह सभी तीनों तत्वों की पूर्ति हो जाएगा। साथ पर आप सल्फर, जिंक को भी आप ऐड करके डाल सकते हैं। इसके साथ एडिशनल खाद है मार्केट पर उपलब्ध है, अगर जो आपके मार्केट पर जो भी आपको अच्छा लगे, जैसे जाइम भी हो जाता है दानेदार, आपका ह्यूमिक एसिड है, इनका भी आप उपयोग कर सकते हैं, बेहतर उत्पादन देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों अगर आप इसके साथ सरसों की खली डालना चाहें, एक बेहतर पॉइंट है और बहुत ही अच्छी एक यह जानकारी है। अगर सरसों की खली डालना चाहें तब आपको जो भी रासायनिक खाद है इनकी कुछ मात्रा कम कर देनी है। लगभग सभी में आप पाँच से दस किलोग्राम कटौती कर सकते हैं। अगर आप पाँच किलोग्राम तक सरसों की खली प्रति एकड़ डाल रहे हैं चूर्ण तब तो, और यह बहुत ही अच्छा एक तरह से पोषक तत्वों का सोर्स है और बेहतर उत्पादन देने में यह सक्षम है, तो आप इसका भी आप उपयोग कर सकते हैं। सरसों की खली की पूरी जानकारी हमारे वीडियो के माध्यम से हमने चैनल पर दे दिया है, आप जा करके देख सकते हैं। दोस्तों यही जानकारी थी बुआई के समय कौन सी खाद डालें, बेहतर मैनेजमेंट कैसा हो। आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताएं। अच्छी लगी हो तो लाइक करें, अपना जो सुझाव हो कमेंट पर ज़रूर दें और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, share करें, चैनल पर नए हो तो subscribe करें।